आज बनाएंगे ब्रेड की ऐसी रेसिपी जो आप पहले ना तो कभी खाए होंगे, ना देखे होंगे और ना ही सुने होंगे। बनाने में बहुत आसान और खाने में बहुत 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 ज़्यादा टेस्टी। सबसे बड़ी बात है कि इसके लिए हमें गैस चलाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखिए और ये वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आए तो like और share कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक subscribe नहीं किए हैं और आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe भी कर लीजिएगा। Facebook page पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कर लीजिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए चार पीस वाइट ब्रेड। आप चाहे तो वाइट ब्रेड के बजाय ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। उसमें बस दिक्कत इतनी सी आएगी कि कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा। तो क्या करेंगे, इसके साइड्स को पहले हम निकाल देंगे। अगर आप ब्राउन ब्रेड ले रहे हैं, कलर थोड़ा चेंज रखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, साइड्स को मत निकालिए। क्योंकि मैं बिल्कुल वाइट बनाना चाहती हूँ इसलिए साइड्स को निकाल रही हूँ। तो बस इस तरह से साइड्स को निकाल देंगे और फिर इसको छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे। आप चाहे तो हाथ से आसानी से तोड़ भी सकते हैं। और इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि एकदम फ्रेश ब्रेड लेना है। तो बस ब्रेड को छोटे टुकड़ों में इस तरह से करके मिक्सी जार में डालेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। अब ग्राइंड करने के बाद इसको एक बर्तन में डालेंगे। तो इसी मिक्सी जार में डालेंगे एक चौथाई कप चीनी और इसका भी हमें पाउडर तैयार कर लेना है। तो आप चीनी की मात्रा एक दो टेबल स्पून ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो। तो बस चीनी को भी इसी में मिला लेंगे और अब इसमें डालेंगे एक कप गरी का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट और आधा कप मिल्क पाउडर। तो इसमें आप सभी चीज़ों की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि मिल्क पाउडर अगर आप चाहें तो पूरा एक कप ले सकते हैं या नहीं है, कम है मात्रा तो कम भी कर सकते हैं। नारियल का बुरादा चाहे तो आधा कप ले सकते हैं या फिर मेरी तरह एक कप भी ले सकते हैं या फिर ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो लगभग डेढ़ चम्मच दूध मैं अलग निकाल ले रही हूँ। इसी दूध में डाल दे रही हूँ दो से चार बूंद केवड़ा एसेंस। आप चाहे तो इसके बजाय रोज़ वाटर ले सकते हैं या फिर हरी इलायची का पाउडर भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर केवड़ा जल ले रही हूँ। इसका स्वाद हम लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। आप अपनी पसंद अनुसार चेंज भी कर सकते हैं। तो बस अब क्या करेंगे, इसमें ये दूध डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच दूध डाले हैं, फ्रेश ब्रेड लिए हैं और साथ ही साथ पिसी हुई चीनी डाले हैं। तो हम इसको इस तरह से मसलते रहेंगे, रब करते रहेंगे तो ये डो जैसा तैयार हो जाएगा। मतलब कि इसको जब हम इस तरह से इकट्ठा करेंगे तो ये बंधने लगेगा। तो हमें इसी तरह से चाहिए। अब अगर आप थोड़ा ड्राई ब्रेड ले रहे हैं तो आपको दूध की मात्रा थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा, मतलब दो से तीन चम्मच हो सकता है आपको दूध की मात्रा कर देना पड़े। फ्रेश ब्रेड ले रहे हैं तो दूध बहुत ज़रा सा लगता है।
अब इससे आप चाहे तो इसको सेट करके बर्फ़ी बना सकते हैं या फिर पेड़ा बना सकते हैं, अपनी पसंद अनुसार कोई भी शेप दे सकते हैं। लेकिन मैं इससे बना रही हूँ लड्डू। जी हाँ, ब्रेड का लड्डू। नाम सुनने में थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों, इतने गजब के ये लड्डू बने थे कि बस बनाते ही ख़त्म हो गए। तो मुझे फिर से फरमाइश हुई कि फिर से यही वाले लड्डू बनाओ। खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं कि आप बना कर रखेंगे और ये पूरे ख़त्म हो जाएंगे। तो बस इस तरह से लड्डू का शेप देंगे और थोड़ा सा गरी का बुरादा ऊपर से भी लगा देंगे, इसके ऊपर इस तरह से कोट कर देंगे जिससे देखने में और अच्छा लगेगा। तो लीजिए फटाफट हमारे ये ब्रेड के लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। ना घी, ना मावा, ना ही गैस चलाने की ज़रूरत, बस दो मिनट में ही आपके ये लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। और स्वाद तो जब आप इसको बनाएंगे तभी जान पाएंगे। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। दोस्तों, आपको ये मज़ेदार ब्रेड के लड्डू की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिएगा। बहुत जल्द फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।